आप जो ये chocolate cake देख रहे हैं ना, इसे मैंने बनाया है बिना अंडा, बिना अवन, बिना कोको पाउडर, बिना मैदा और तो और बिना प्रीमिक्स यूज़ किए। यानी कि इस केक को मैं बना रही हूँ Happy Happy Biscuit से, लेकिन इतना बड़ा पैकेट यूज़ नहीं करेंगे। दस रुपये वाली दो Biscuit पैकेट इसके लिए काफ़ी है। लेकिन आज की जो cake recipe है ना, इसकी हाईलाइट है Bournvita क्रीम। Bournvita बच्चों की सबसे ज़्यादा फेवरेट है, उसी का आज हम क्रीम बनाएंगे जिसकी केक जो है बहुत ही टेस्टी बनती है। ये Bournvita आज की हमारी केक में चार चांद लगा देगी। Dutch Chocolate केक वाली इसमें टेस्ट आएगी, बिना कोको पाउडर, बिना चॉकलेट के। तो दोस्तों चलिए इस रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं।
हाय एवरीवन, मैं हूं Sunita, आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल Sony's kitchen.
आज के chocolate cake को बनाने के लिए मैं Happy Happy बिस्किट्स के एक बड़ी पैकेट ले रही हूँ, लेकिन ये पूरा यूज़ नहीं करूँगी। मैं हमेशा बड़े पैकेट्स ले लेती हूँ ताकि ये सस्ते पड़ते हैं। अब ये Biscuit पैकेट को हम खोल लेंगे। इसमें चार छोटे वाले Biscuit पैकेट्स होते हैं, तो मैं इनमें से दो यूज़ कर रही हूँ। आप जितना बड़ा केक बनाना चाहे उस हिसाब से Biscuit भी ले सकते हैं। आप मैं कितने बिस्किट्स ले रही हूँ अगर आपको जानना हो तो वीडियो को पॉज कीजिए और बिस्किट्स को गिन लीजिएगा। दोनों ही पैकेट्स को हम खोल लेंगे। ये जो बिस्किट्स है ना दोस्तों, इसमें चोको चिप्स होती है, जिस वजह से केक में बिल्कुल चॉकलेटी फ्लेवर आ जाती है। अब ये बिस्किट्स को तोड़ तोड़ कर एक मिक्सर जार में ले लेंगे। सबसे पहले तो ध्यान रहे सारे बिस्किट्स को अच्छे से तोड़ करके ही मिक्सर जार में डालनी है, तभी अच्छे से ग्राइंड होकर पाउडर बनेगी। चलिए अब इसे ग्राइंड कर लेते हैं। आप चाहे तो Happy Happy बिस्किट्स के जगह ओरियो Biscuit का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। बिस्किट्स को अच्छे से पाउडर बना लें, इसे एक बोल में ले लें। अब इसमें एक छोटी चम्मच हम तेल डाल देंगे। कोई भी हार्श फ्लेवर वाली तेल ना डालें, मैंने रिफाइंड ऑयल डाला है। दोस्तों आज ना घर पर दूध भी नहीं है, अभी दुकानें भी बंद हो चुकी है, तो मैं घर पर थोड़ी सी मिल्क पाउडर थी, उसमें से दो छोटे चम्मच मैंने मिल्क पाउडर डाली और पानी से ही बैटर बना रही हूँ। आप अगर दूध से बैटर बनाते हैं आपको मिल्क पाउडर डालने की कोई ज़रूरत नहीं है। बैटर की कंसिस्टेंसी ऐसी होनी चाहिए। अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक छोटी चम्मच इनो फ्रूट सॉल्ट, और ये देखिए मैंने ये वाली इनो फ्रूट सॉल्ट ली है। आप छोटी वाली जो पैकेट मिलती है ना वो भी डाल सकते हैं। थोड़ी सी पानी डालेंगे, इनो एक्टिवेट हो जाएगी, अच्छे से मिला लेंगे और बैटर रेडी है। पहले से मैंने केक टिन को रेडी करके रखा है। चलिए केक टिन में इसे ट्रांसफ़र कर लेते हैं। केक टिन में मैंने बटर पेपर लगाया हुआ है, आपको मैंने बताया हुआ है बटर पेपर ना हो तो घर पर कैसे बनाएंगे। तो आप घर पर भी बटर पेपर बना सकते हैं या फिर थोड़ी सी तेल लगा ले और मैदा डस्ट करके केक टिन को रेडी कर सकते हैं। तवा गर्म हो चुकी है, तवे पर देख सकते हैं एक वायर रैक मैंने रखा है, उसके ऊपर केक टिन को रख दिया, भगोने से इसे ढक दिया। लो फ्लेम पे पच्चीस मिनट के लिए बेक करने के बाद केक हमारी रेडी है। टूथपिक डालकर चेक करेंगे, टूथपिक क्लीन आएगी तो केक को निकालकर रूम टेम्परेचर में ठंडा होने के लिए रख दे। अब जब तक केक ठंडा हो रहा है तब तक हम क्रीम रेडी कर लेते हैं। तो मैं यहाँ पे Bournvita की एक तीस रुपये वाली पैकेट ले रही हूँ। इसे मैंने छोटी वाली मिक्सर जार में निकाल लिया है। अब हम इसे ग्राइंड करेंगे, बिल्कुल फाइन पाउडर हम इसका बनानी है।
अगर फाइन नहीं पिस पाता है तो एक बार आप पतली छलनी से इसे ज़रूर से छान लीजिएगा, बिल्कुल फाइन ग्राइंड होना चाहिए ये। अब यहाँ पर मैंने एक कप व्हिपिंग क्रीम को व्हिप करके रखा था। मैं ये जो Bournvita पाउडर है इसमें से थोड़ा सा बस बचा करके डाल रही हूँ। मिक्स कर देंगे अब हम। व्हिपिंग क्रीम को कैसे व्हिप करनी है कई बार मैंने शेयर किया हुआ है, वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो इसलिए आज नहीं शेयर कर रही हूँ। मैं हमेशा ट्रोपोलाइट की प्रीमियम वाली व्हिपिंग क्रीम यूज़ करती हूँ। एक कप व्हिपिंग क्रीम को मैंने बस इलेक्ट्रिक ब्लेंडर से व्हिप किया है स्टिप पिक्स आने तक। फिर देखिए मैंने इसमें Bournvita पाउडर डालकर अच्छे से मिक्स किया है। स्पैचुला से नहीं होता है तो आप एक बार और इसे विस्क कर लीजिए, यानी कि व्हिप कर लीजिए इलेक्ट्रिक बीटर से या हैंड विस्कर से, फिर ये अच्छे से स्मूथली इसमें मिक्स हो जाएगा। अब यहाँ पर केक भी अच्छे से ठंडा हो चुका था तो केक को अनमोल्ड कर लिया हमने। देखिए केक भी कितना परफेक्ट बना है, बिल्कुल मॉइस्ट, जालीदार, स्पंजी, परफेक्ट। चलिए आजकल रोज़ रोज़ केक बन रहा है ना, तो इतना क्रीम खाने का मन नहीं है, तो आज इस केक को मैं दो लेयर्स में ही कट कर रही हूँ। आप तीन लेयर्स में भी कर सकते हैं। और हमेशा की तरह एक कट लगाएंगे चाकू से और एक थ्रेड से इस तरीके से लेयर्स में कट कर लेंगे। ऊपर की लेयर को थोड़ा सा काट कर निकाल लेंगे और फिर ले लेंगे टर्न टेबल के ऊपर एक बेस बोर्ड। ये बेस बोर्ड को घर पर जुगाड़ू से कैसे तैयार करनी है पहले ही मैंने शेयर किया हुआ है, पहले के वीडियोस को ज़रूर देखिएगा। अब थोड़ी सी क्रीम लगाकर एक लेयर हम केक की रखेंगे और फिर जो Bournvita मैंने बचाई थी ना पाउडर, उसमें मैंने एक चौथाई कप पानी मिलाकर लिया है। इससे केक में Bournvita की टेस्ट अच्छे से आएगी। तो इसी से हम केक को मॉइस्ट करेंगे, अच्छे से केक को मॉइस्ट करें। अब इसमें लगा देंगे हमारा Bournvita क्रीम। अब केक में कितनी क्रीम लगानी है ये आपके टेस्ट के ऊपर डिपेंड करता है। आपको कम क्रीम पसंद है तो कम लगाइए, ज़्यादा क्रीम पसंद है थोड़ी सी ज़्यादा भी लगा सकते हैं। अब देखिए मैं अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग लगा ली हूँ, क्रीम की लेयर दे दी हूँ। फिर दूसरी लेयर केक की रख कर इसे भी अच्छे से मॉइस्ट किया है। फिर अच्छे से मैं क्रीम से पूरी केक को कवर कर रही हूँ। आज मैं क्रम कोटिंग नहीं कर रही हूँ, एक ही साथ में पूरी केक को फिनिशिंग टच दूंगी। लेकिन अगर आप बिगनर हो पहले क्रम कोटिंग करिए, फिर थोड़ी देर फ्रिज में रखिए केक को, फिर निकाल कर क्रीम की दूसरी लेयर लगाकर अच्छे से फिनिशिंग टच दे दीजिए। अब मैंने देख सकते लिया है एक्सपायर्ड वाली एक डेबिट कार्ड, इसी से ही मैं केक को फिनिशिंग टच दे रही हूँ। इससे बहुत ही अच्छा काम होता है। फिर पैलेट नाइफ से ऊपर से थोड़ा सा मैंने बस क्लीन कर दिया है और इस तरीके से हो गई हमारी केक की सफाई। फिर मैंने लिया केक को, मुझे लाइन वाली डिज़ाइन चाहिए थी साइड में। केक को हमको कैसे बनानी है घर पर जुगाड़ू से मैंने बताया हुआ है, आई बटन पे लिंक है, वीडियो को देख सकते हैं।
और ऐसे लाइंस देने के बाद आप ऊपर बस रोजेट्स बनाकर केक को आ, मतलब फाइनल टच दे सकते हैं। बट मुझे थोड़े से ना चॉकलेट सिरप से लाइंस बनाने थे, लाइक चॉकलेट गनाश है। तो चॉकलेट गनाश मेरे पहले की वीडियोस की बची हुई थी, उसी को मैं यूज़ कर रही हूँ। चॉकलेट गनाश कैसे बनानी है मैं चॉकलेट ट्रफल केक में शेयर कर चुकी हूँ, आई बटन पे लिंक है, आप वीडियो को देखिएगा ज़रूर। अगर आपके पास चॉकलेट्स नहीं है तो आप हार्शी चॉकलेट सिरप यूज़ कर सकते हैं, वो भी नहीं है तो आप क्या करें, चार से पाँच ओरियो बिस्किट्स को तोड़कर मिक्सर जार में ले, अच्छे से फाइन पाउडर बना ले, फिर उसमें डालें एक से दो चम्मच गर्म दूध और अच्छे से मिक्स करें, बिल्कुल स्मूथली चॉकलेट पेस्ट जैसे रेडी हो जाएगी। फिर उसे आप यूज़ कर सकते हैं ये चॉकलेट गनाश के जगह। बस मुझे जो दिमाग में आ रहा है इस वक्त उसी तरीके से मैं इसे बना रही हूँ। ड्रिप्स दे दिए मैंने साइड में थोड़े से। अब मैं जो क्रीम बची हुई थी उसे पाइपिंग बैग में भर कर लिया और मैंने यहाँ पर ट्विस्टेड वाली स्टार नोज़ल ले रही हूँ। इसमें कोई नंबर नहीं लिखी है दोस्तों, अगर होती तो मैं दे देती। यहाँ के एक लोकल मार्केट से, दुकान से मैंने लिए थे। और ये ट्विस्टेड वाले स्टार नोज़ल है, मैं भी ट्विस्ट कर करके ही फ्लावर्स बना रही हूँ, बहुत ही सुंदर फ्लावर्स निकल रहे। और रैंडमली मुझे जो डिज़ाइन सोची मैं वही बना रही हूँ। आपको जो डिज़ाइन पसंद आती है आप उस हिसाब से भी बना सकते हैं, ऐसे कोई बात नहीं है। और बस इस तरीके से ऊपर फ्लावर्स बना लिए। फिर मैंने लिए एन वन नोज़ल, जो आ, मतलब क्लोज वाली स्टार नोज़ल होती है, उससे मैं बॉर्डर बना रही हूँ ऐसे, जो बची हुई क्रीम थी। अब मैंने लिए थोड़े से चेरीज, मेरे पास चेरीज भी आज कम थे तो मैंने इसे हाफ हाफ कर लिए और ऐसे प्लेस कर लिया। और थोड़े से सिल्वर कलर के शुगर बॉल्स थे जो कि मैंने बीच में प्लेस किया ऐसे। और इस तरीके से मेरी केक तैयार हो गई है। चलिए अब इस केक को काट लेते हैं। मुझे तो केक बहुत अच्छी लग रही थी लुक वाइज, आपको कैसी लगी वो बताना। टेस्ट तो बहुत अच्छा था, ज़रूर ट्राई करें इस रेसिपी को। और रेसिपी कैसी लगी कमेंट पे ज़रूर बताएं। रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक करें। आज के लिए इतना ही दोस्तों, bye bye and take care.